Hello friends, welcome to my channel Radhe Radhe crochet. तो देखिए, हमने जीरो और एक नंबर गोपाल जी की ड्रेस बनाई है और बहुत ही प्यारी लगती है। देखिए इसकी डिज़ाइन बहुत ही खूबसूरत है, बॉर्डर वाली। देखिए, तो इसे हमने आगे भी अपनी चैनल पे पूरी ड्रेस की वीडियो डाली थी, चोली और घेरा जीरो और एक नंबर गोपाल जी के लिए। देखिए ये वाली जो ड्रेस है इसमें हमने पूरा घेरा और चोली पूरी ड्रेस बनाना बताई थी जीरो और एक नंबर गोपाल जी के लिए इस वाली ड्रेस में। तो इसमें चोली में हमसे थोड़ी सी गलती हो गई है, तो फिलहाल हम दूसरी बार अकेले चोली का वीडियो ही बनाएंगे, क्योंकि फिर भी कभी आपको ड्रेस बनानी हो तो आप सिर्फ चोली देखना चाहे तो चोली का वीडियो आपको मिल जाए, इसीलिए हम पूरी ड्रेस नहीं बनाएंगे, ड्रेस का वीडियो हम दूसरा अपलोड कर देंगे। और कैप का वीडियो देखिए, जीरो और एक नंबर गोपाल जी के लिए सिंपल कैप इसी तरह की बनती है, तो आप कैप का वीडियो इसमें से देख करके बना सकते हैं जीरो और एक नंबर के लिए। तो चलो हम पहले तो चोली बना लेंगे। तो चोली बनाना स्टार्ट करेंगे। इसके लिए हमने फोर प्लाई हमारी वूल है और ग्यारह नंबर का क्रोशिया है थ्री एम एम। इस तरह से हम नोट लगा देंगे, ऐसे करके इस धागे में हमने नोट लगा दी। फिर हम चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह, बारह चेन बनाएंगे हम। और बारह चेन बनाने के बाद हमें तीन चेन स्किप करनी है और चौथी वाली चेन में डाल करके डबल क्रोशिया बनाना है इस तरह से। तीन हमने स्किप कर दी और चौथी वाली में डबल क्रोशिया बनाया, सेम चेन में दूसरा बनाएंगे। देखिए सेम चेन में दूसरा बनाया, हर एक चेन में हमें दो दो बनाने हैं इस तरह से। देखिए इसमें भी हमने दो बनाए, तो हर एक चेन में हमें दो दो बनाने हैं। फिर से नेक्स्ट वाली चेन में दो बार, फिर से नेक्स्ट वाली चेन में दो बार।
और अब हमें इस धागे को इस तरह से मोड़ देना है। इस तरह से हम साथ ले लेंगे ताकि हमें अलग से इसकी नोट ना लगानी पड़े। हर एक चेन में हमें दो दो डबल क्रोशे ही बनाने हैं, लेकिन इस धागे को साथ ले लेंगे तो हमें इसकी नोट नहीं लगानी पड़ेगी अलग से, इसीलिए हमने इस धागे को इस साइड मोड़ दिया। देखिए हर एक चेन में दो दो ही बनाने हैं हमें, ऐसे फिर से दो और आखिरी वाली चेन में भी दो बार। यहाँ पर आखिरी वाली चेन में भी हमने दो बार बना दिया। तो अब हमें यहाँ पर से देखिए ये एक्स्ट्रा धागा जो हमने इस साइड मोड़ करके साथ लिया था इसे हम काट देंगे। एक्स्ट्रा धागे को काट दिया। अब हम यहाँ पर गिन लेंगे। देखिए तीन की चेन को एक डबल क्रोशा गिनेंगे तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह और उन्नीस, उन्नीस हमारे पास डबल क्रोशे आ जाएंगे पहली रो में नाइनटीन। तो अब हम यहाँ से पलट देंगे राउंड को। और हमने पहले भी जीरो और एक नंबर गोपाल जी के लिए चोली बनाई है, लेकिन ये वाला जो हिस्सा है ये हमने, ये हमारा पीछे है, वो वाला हिस्सा हमारा आगे आता है। ये वाला बैक पे जाता है तो ये वाला फ्रंट पे आता है। इस तरह की हमने ये वाला जो हिस्सा है ना वो फ्रंट पे आता है। इस तरह की चोली हमने बनाई है पहले, लेकिन ये वाली चोली का लुक ज़्यादा आता है क्योंकि आगे जो ये हिस्सा दिखता है तो अच्छा लगता है। और यहाँ पर भी पूरा फिटिंग आता है। देखिए आप चाहे तो यहाँ पर बटन वगैरह क्लिप वगैरह कर सकते हैं अपने हिसाब से, लेकिन वैसे भी ये अच्छे से रह जाएगा और फिटिंग भी बहुत ही प्यारा आता है। तो इस तरह से हमने ये बनाई है। बैक पे और फ्रंट पे दोनों पे आपको देखने को मिल जाएगी हमारे चैनल पे। तो यहाँ से अब हमने तीन चेन ले ली। अब हम यहाँ पर मोड़ देंगे राउंड को और यहाँ पर इसी के नीचे बनाएंगे डबल क्रोशिया। देखिए जहाँ पर तीन चेन बनाई इसी चेन में, फिर से नेक्स्ट में, फिर से नेक्स्ट में, तो चार हमने डबल क्रोशे बना दिए। अब हम बाजू के लिए हॉल, जो हम बाजू के लिए आर्म होल बनाते हैं वो बनाएंगे। इसके लिए तीन चेन स्किप करेंगे, चार बना दिया, फिर एक दो और तीन स्किप करेंगे और यहाँ पर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे ऐसे।
तो यहाँ पर हमने चार बनाया और दो बनाने हैं, छः बन जाएंगे हमारे ऐसे। तो देखिए छः हमने बना दिया। फिर हम तीन स्किप करेंगे, एक दो और तीन, और फिर से यहाँ पर चौथी वाली चेन में डाल करके डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक दो तीन, और ये जो हमारी तीन की चेन थी इसके ऊपर भी एक डबल क्रोशिया आएगा, तो ये चार, तो चार डबल क्रोशिया हमारे यहाँ पर हो गए। फिर से हम देखिए चोली हमारी इतनी सी बन जाए, फिर आप गोपाल जी को पहनाएंगे। एक दो और तीन चेन लेकर के हमें राउंड को फिर से एक बार डबल क्रोशे के राउंड को बनाना है, लेकिन इतनी सी चोली बन जाए तब आप अपने गोपाल जी को पहना करके देख लीजिए, ताकि आपको पता चले कि ये अच्छे से आ रही है, तो आगे हमें बनाने में कोई दिक्कत ना आए। तो इस तरह से हम गोपाल जी को पहना करके देख लेंगे। देखिए गोपाल जी को बहुत ही अच्छे से आ गई है। तो अब हम इसके आगे की रो भी कंप्लीट कर देंगे। तो आगे की रो हमें देखिए यहाँ पर हमारे छः है, चार यहाँ पर है, दस और चौदह, तो हमें चौदह के ऊपर चौदह ही बनाने हैं, फोर्टीन के ऊपर फोर्टीन। देखिए तीन चेन लेकर के हमने राउंड को पलट दिया। अब हम नेक्स्ट में बनाएंगे। देखिए जहाँ पर हमने तीन चेन ली थी वहाँ पर नहीं बनाएंगे। देखिए तीन चेन ली थी तो नेक्स्ट में एक डबल क्रोशे के ऊपर हमारी तीन चेन आ गई, तो नेक्स्ट वाले के ऊपर हमने डबल क्रोशिया बनाया। तो अब हमें गिनना है हमारे चौदह के ऊपर चौदह ही आने चाहिए। हॉल में आप इस तरह से भी ले ले सकते हैं, चेन में ना डालना चाहे तो। देखिए जैसे मैंने यहाँ पर बनाया, लेकिन आपके डबल क्रोशे इधर उधर ना होने चाहिए, गिन करके बनाइए हर एक के ऊपर एक एक बार इस तरह से। देखिए ये हॉल वाला है तो इसके अंदर डाल करके ऐसे भी बना सकते हैं, ताकि हमारी जो चेन है वो खींची हुई नहीं दिखेगी। देखिए आप इस तरह से करेंगे तो खींची हुई बिल्कुल नहीं दिखेगी, इस तरह से। तो देखिए हर एक के ऊपर हमने एक एक बार डबल क्रोशिया बना दिया। अब हमारी चोली कंप्लीट हो गई है। अब हम यहाँ पर जो पहले हमने तीन चेन ली थी यहाँ पर, इसकी तीसरी वाली चेन में स्लिप स्टिच से चोली को जॉइंट कर देंगे इस तरह से यहाँ पर ऐसे, और फिर से नेक्स्ट में स्लिप स्टिच, फिर से नेक्स्ट में स्लिप स्टिच।
फिर से नेक्स्ट में स्लिप स्टिच और फिर से यहाँ पर हम बाजू के साइड तक आ जाएंगे स्लिप स्टिच करते हुए, फिर वहाँ से हम घेरा बनाना स्टार्ट करेंगे। तो ये चोली हमारी बन करके रेडी हो गई है गोपाल जी की। 0 और 1 नंबर गोपाल जी की चोली ये हमारी रेडी है। तो आशा करती हूँ आपको मेरा सिखाने का तरीका समझ आ रहा होगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो इसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और इस ड्रेस का वीडियो हम आगे डाल देंगे। Thank you for watching.